Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज का वीडियो जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है उन बच्चों के लिए जिन बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और मार्क्स जानने के बाद जो है बच्चों को ये तो पता रहता है कि दो गुना जो लिस्ट जारी होगी उसमें हमारा नंबर आ ही जाएगा, चाहे फर्स्ट ग्रेड का हो, second grade का हो या थर्ड ग्रेड का हो, ठीक है। तो महत्वपूर्ण जो दस्तावेज आपके पास होने चाहिए जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय, तो क्या-क्या जो है वो आपके पास होना चाहिए, ये जानकारी आपको होना बहुत ज़रूरी है। कई बार क्या होता है, डॉक्यूमेंट जो है बनवाने में टाइम काफ़ी लग जाता है, तो ऐसे जो कागज़ हैं जिनमें काफ़ी टाइम लग जाता है तो उनको समय से पहले बनवा लें तो सही रहता है, ठीक है। तो टेंशन नहीं होती है आप लोगों को। या कोई डॉक्यूमेंट आपने सही करवाया है और उसको आपके पास आने में अभी समय लग रहा है, तो उसी तरीके से जो है शपथ पत्र भी तैयार करवाने में टाइम लगता है। तो क्या-क्या जो है वो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय चाहिए, समय से पहले यदि आप तैयार करवा लेंगे तो सही रहेगा। यहाँ पर देखिए सबसे नंबर वन पर है जो दस्तावेज, वह है मूल आवेदन पत्र। यानी आपने जिस भी भर्ती प्रक्रिया का फॉर्म डाला था तो वह जो मूल आवेदन पत्र है तो वह आपके पास होना चाहिए, ठीक है। घोषणा पत्र होनी चाहिए। थर्ड नंबर पर शपथ पत्र, यानी कि किसी भी वजह से कोई कागज जो है वो आपके पास उस वक्त नहीं शामिल हो पाएगा या थोड़ा लेट हो जाएगा, या किसी अंक तालिका को आपने सुधरवाने के लिए दिया है, ठीक है, या फिर अभी आपके पास समय नहीं मिल पाया है और उसको आप आगे जाके सही करवा लोगे, ऐसा शपथ पत्र एक तैयार करवाना है। सेकेंडरी या समकक्ष की अंक तालिका की प्रमाणित प्रति, तो देखो सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी जो क्लासेस हैं आपकी, तो उसके जो आपके पास मार्कशीट है वह आपके पास जो है उसकी प्रमाणित जो प्रति है वह होनी चाहिए, यानी ओरिजिनल के साथ में जो है वो आपकी फोटोकॉपी इन सभी दस्तावेजों की होना बहुत जरूरी है। स्नातक या समकक्ष की अंक तालिका की प्रमाणित प्रति, बीएसटीसी या समकक्ष की अंक तालिका की प्रमाणित प्रति, ठीक है। तो यदि लाइन बाय लाइन आप एक एक डॉक्यूमेंट को तैयार करते जाएंगे तो बिल्कुल ये भूलने की संभावना नहीं रहेगी कि हमने ये वाला कागज तो अपने पास संभाल के नहीं रखा है, या हमारा जो है जो गर्ल्स होती हैं उनकी शादी हो जाती है तो हमारा जो है हमारे पीहर में रखा हुआ है, या हम पीहर में है तो हमारे ससुराल में रखा हुआ है, तो एक जगह जो है वो लाकर इनको रख लें। नेक्स्ट देखिए एट्थ नंबर पर मूल निवास प्रमाण पत्र की प्रमाणित प्रति, तो मूल निवास प्रमाण पत्र जो है वह तैयार कराना है, उसकी जो प्रमाणित प्रति है वह भी रखनी है। जाति प्रमाण पत्र आप एस सी, एस टी, ठीक है, ओबीसी या एमबीसी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो वह दस्तावेज इसको आप अपने पास जो है वो रख लें।
नेक्स्ट, शारीरिक विकलांगता प्रमाण पत्र, तो ये भी आप जो है अपना बनवा लें, नहीं बनवाया है तो, और अपने पास रखें। 11 पर है विधवा की स्थिति में स्वयं का शपथ पत्र या पति की मृत्यु का प्रमाण पत्र की प्रमाणित प्रति होनी चाहिए। तलाकशुदा हैं तो उनका जो है न्यायालय निर्णय या डिक्री की प्रमाणित प्रति। किसी भी प्रतियोगी पात्रता परीक्षा से वंचित किए जाने या नहीं किए जाने संबंधी स्वयं घोषणा पत्र, ठीक है। विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र, यदि आपकी शादी हाल में ही हुई है, आपने एग्जाम दिया था उसके बाद हुई है, तो विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र जो है, जो मैरिज सर्टिफिकेट है, वह आप बनवा लें। उत्कृष्ट खिलाड़ी संबंधी प्रमाण पत्र है, चाहे नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पर है, तो वह बनवा लें, इससे भी आपको प्रॉफिट होगा। भूतपूर्व सैनिक संबंधी सक्षम स्तर से जारी दस्तावेज बनवा लें। संतान संबंधी शपथ पत्र, ठीक है, एग्जाम होने के बाद यदि जो है वो आपके संतान हुई है तो उसका जो है बर्थ सर्टिफिकेट और शपथ पत्र जो है वह आप रख लें साथ में। विवाह के समय दहेज स्वीकार करने या नहीं करने संबंधी स्वयं घोषणा, तो ये कुछ एक्स्ट्रा है, तो 18 नंबर पर जो है इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है। उसके बाद देखिए 19 नंबर पर है पहचान संबंधी दस्तावेज की स्वयं प्रमाणित प्रति, ठीक है, यानी कि आधार कार्ड है, वोटर आईडी है, ड्राइविंग लाइसेंस है, जिससे कि आपकी पहचान होती है। आर डेट 2000, ये जो है पुराना 2018 वाला है जो मैं आपको दस्तावेज बता रही हूँ। धूम्रपान नहीं करने संबंधी स्वयं घोषणा, ठीक है, और अन्य कोई दस्तावेज यदि आपके पास है तो वह भी अपने पास संभाल कर रखें। तो ये जो अगर लाइन बाई लाइन आपको पता रहता है कि हमें कौन-कौन से कागज चाहिए, एक दूसरे से जो है वो पूछते हैं और समझ में नहीं आता है, तो आप इनको जो है वो आप नोट कर लें। ये जो 21 मैंने आपको बताए हैं दस्तावेज, इनको आप जो है वो संभाल कर एक एक करके इकट्ठा करें और अपने पास जो है वो संभाल कर रखें। इनकी दो दो फोटो कॉपी जो है वह भी जो है इकट्ठा करके रख लें। वही आपके जो यदि आपने फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम दिया है, यदि आपका वहाँ चयन होता है, दो गुना बच्चों को बुलाया जाता है, तो जो भी बच्चे बहुत मेहनत करके गए हैं सबका उसमें नंबर तो आ ही जाएगा। तो अपना जो है फर्स्ट ग्रेड के लिए, second grade के लिए या थर्ड ग्रेड के लिए दस्तावेज जो है रख लें। दो दो तीन तीन जो है जो इनकी फोटो कॉपी है इनको रख लें, ठीक है। साथ में फोटो जो है यदि आपने नहीं बनवाई है तो फोटो भी बनवा कर रख लें। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ है, इनको आपको रखना है। बाकी सभी चीज़ें जो हैं वो आपको जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो जो चीज़ें हैं वो आपको वहां पर पता चलेंगी। इसके अलावा जो है जो भी डिग्री है आपकी टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन, बीएड, ठीक है, ये जो इनकी डिग्री है, यदि आपके पास बीएड की डिग्री नहीं आ पाई है, बीएसटीसी की नहीं आ पाई है, तो इसके लिए भी जो है वो आप रेडी हो जाएं और इनको यूनिवर्सिटी से जाकर लेकर आएं। साथ में आपको जहां से भी आपने अंतिम पढ़ाई की है तो वहां जाकर जो है वो आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो आप वहां से बनवा कर लेकर जरूर आएं, जहां से भी आपने अंतिम पढ़ाई की है। ठीक है, तो ये जो इम्पोर्टेंट दस्तावेज हैं ये आप जो हैं वो अपने पास रख लें, क्योंकि आज नहीं कल यदि आपका सिलेक्शन होगा तो आपको ज़रूरत तो पड़ेगी ही। समय से पहले चीज़ें यदि कलेक्ट हो जाती हैं तो थोड़ा सा आसानी रहती है। तो इसी तरीके से कोई भी इम्पोर्टेंट चीज़ होगी, जो भी बच्चे जो है क्वेश्चन उनके दिमाग में होता है, तो उसके लिए जो है वो मैं आप लोगों को बताती रहूँगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.